छह करोड़ बीस लाख लोगों को मिलने वाला एक ऐसा कार्ड जिसकी Limit जो है पाँच लाख रुपए तक हो सकती है। हर एक ट्रांजैक्शन पे आपको मिलने वाला पाँच परसेंट का Cashback. पहली ट्रांजैक्शन जब करेंगे तो मिलेगा आपको पाँच सौ रुपये का वाउचर और ये सब आपको मिलता है बिना किसी डॉक्यूमेंट के। आप इसको जब भी अप्लाई करेंगे तो नब्बे सेकंड यानी डेढ़ मिनट के अंदर ये कार्ड आपको मिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ Lazypay Card की। आज इस वीडियो में पूरी डिटेल जानेंगे Lazypay Card की। पॉजिटिव साइड क्या है, नेगेटिव साइड क्या है, किस वजह से आपको इसको लेना चाहिए, किस वजह से आपको नहीं लेना चाहिए। क्योंकि आप जो है कई बार इस कार्ड को या इस टाइप के जो भी कार्ड होते हैं उनको अप्लाई सिर्फ इसलिए करते हैं कि इनमें जो है आपको अच्छी Limit मिल जाती है बिना किसी डॉक्यूमेंटेशन के, लेकिन जो नेगेटिव साइड होती है उसको आप नहीं देखते हैं। तो इस वीडियो में दोनों ही साइड मैं आपको बताने वाला हूं ताकि वीडियो के एंड तक आप ये खुद जज कर पाए कि Lazypay Card जो है आपके लिए बना है कि नहीं बना है, आपको लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। तो इसी बात पर वीडियो को प्लीज लाइक कर दीजिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। कोई सवाल है कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं Lazypay Card की। Lazypay Card जो है एक buy now pay later service है, या ये कहें कि एक क्रेडिट लाइन है। जैसे कि अगर आपने अमेजन पे लेटर सर्विस यूज की हो, फ्लिपकार्ट पे लेटर सर्विस है, या फिर पेटीएम पोस्टपेड जो सर्विस है अगर उसको यूज किया तो उस टाइप की एक सर्विस है, इसको buy now pay later service बोलते हैं या फिर क्रेडिट लाइन भी बोल सकते हैं। दूसरा ये है कि आप इस कार्ड को जो है प्री अप्रूव्ड जो है छः करोड़ बीस लाख लोगों को जो एज पर एप्लीकेशन डाटा उसके हिसाब से कहा गया है कि उनको ये प्री अप्रूव्ड मिल सकता है। जैसे ही वो अप्लाई करेंगे उनको ये कार्ड जो है मिल जाता है। अब लेजीपे की जो पेरेंटल कंपनी है पेयू है और एसबीएम बैंक के साथ मिलकर ये कार्ड आपको प्रोवाइड करवाया जाता है। ये कार्ड जो है आपको डिजिटल फॉर्म में मिलता है, वर्चुअल फॉर्म में मिलता है, वीजा पावर्ड एक कार्ड रहता है, तो आप इसको ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों जगह यूज कर सकते हैं। काफ़ी अच्छे तरीके से इसको यूज कर सकते हैं, सिक्योरिटी फीचर के साथ आता है क्योंकि वीजा पावर्ड ये कार्ड है। और एज पर कंपनी दोस्तों ये जो है कार्ड आपको अप्लाई करने के 90 सेकंड के अंदर मिल जाता है। तो दोस्तों इस कार्ड से जब भी आप पहली ट्रांजेक्शन करेंगे आपको मिलेगा पांच सौ रुपए का Cashback. इस कार्ड से हर ट्रांजेक्शन पे आपको अप टू फाइव परसेंट जो है Cashback मिल सकता है। एज पर कंपनी दोस्तों 99.50% मर्चेंट्स के यहाँ जो ये वीजा पावर्ड कार्ड है आप यूज कर सकते हैं, वहां पर बिल पे कर सकते हैं, कुछ खरीद सकते हैं। तो इस तरीके से कहा जाए तो ये काफी अच्छा कार्ड है क्योंकि इसका यूज जो है मैक्सिमम जगह आप कर सकते हैं। और नेक्स्ट जो बेनिफिट है दोस्तों इस कार्ड का ये कि इसकी कोई भी ज्वाइनिंग फीस नहीं है, एनुअल फीस नहीं, यानी एक Lifetime Free Card ये रहने वाला है। साथ में इसमें कोई भी हिडन चार्जेस नहीं है, आपका जो लो इंटरेस्ट रेट इस पे आपको मिलता है, साथ में इंस्टेंट Cashback इस कार्ड पे आपको मिलता है। दोस्तों इस कार्ड पे आपको जो है फ्लेक्सिबल Limit मिलती है, यानी आप इस कार्ड को यूज करके सही से टाइमली पेमेंट करेंगे तो आपकी जो कार्ड की Limit है उसको जल्दी से बढ़ाया जा सकता है। दोस्तों इस कार्ड से आप जो है पेमेंट वॉलेट में जो है पैसा ऐड कर सकते हैं, लेकिन उसके कुछ चार्जेस हैं जो आपको पे करने होंगे। दोस्तों लेजीपे के बारे में एक अच्छी बात यह है कि लेजीपे का अपना एक यूपीआई सिस्टम है। इस कार्ड को अगर आप लेजीपे के यूपीआई सिस्टम के थ्रू कुछ भी परचेज करते हैं तो आपको अप टू फाइव परसेंट जो है Cashback इंस्टेंट मिलने वाला है। तो दोस्तों इसको अप्लाई आप सिंपली इनके ऐप के थ्रू कर सकते हैं। एज पर कंपनी छः करोड़ बीस लाख लोग जो हैं ऑलरेडी इसके लिए एलिजिबल हैं, वो जब भी अप्लाई करेंगे उनको ये कार्ड मिल जाएगा। आप इनके एप्लीकेशन पे जो ऑप्शन मिलेगा आपको अप्लाई करने, वहाँ से इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं इस कार्ड की जो है नेगेटिव साइड क्या है। सबसे पहली नेगेटिव साइड तो दोस्तों ये है कि जो Lazypay Card है, this is not a credit card, it's a buy now pay later service. यानी फिर अगर ये credit card नहीं है तो credit card जैसे बेनिफिट आपको नहीं मिलेंगे। बेनिफिट जैसे कि आपको डिस्काउंट्स, ऑफर्स जो आपको ऑनलाइन ई कॉमर्स में मिलते हैं वो नहीं मिलेंगे। आप जो है लॉन्ग टर्म में इसको ईएमआई में कन्वर्ट नहीं करवा पाएंगे। कई तरीके के जो बेनिफिट है credit card के वो नहीं मिलते हैं, क्योंकि ये एक buy now pay later service है, क्रेडिट लाइन है। नेक्स्ट जो डाउन साइड है दोस्तों इस कार्ड की वो ये है कि ये आपके सिबिल में जो है as a personal loan show होता है, credit card की तरह शो नहीं होता है। ऐसे में सबसे बड़ा जो ड्रॉबैक यही होता है, जब भी आप इस कार्ड से जितनी ट्रांजेक्शन करेंगे उतनी ही वहाँ पर एंट्री जनरेट होंगी, जिसके वजह से आपका जो है सिविल स्कोर जो है डाउन जाएगा, क्रेडिट स्कोर जो है कम होगा। इसलिए इसको बहुत ही दिमाग से यूज करें। नेक्स्ट जो डाउन साइड है दोस्तों वो है इसकी स्टेटमेंट से रिलेटेड। इसकी स्टेटमेंट मंथ में दो बार जनरेट होती है। पहली जो स्टेटमेंट जनरेट होती है 16 तारीख को, जो ट्रांजैक्शन आपने मंथ की 1 तारीख से 15 तारीख तक की होंगी उसकी स्टेटमेंट 16 तारीख को जनरेट होगी। 3 दिन का टाइम आपको मिलेगा पेमेंट करने के लिए। तो इसमें आप कह सकते हैं आपको 17 से 18 दिन का टाइम मिलता है buy now pay later service में। दूसरा जो 16 तारीख से 30 तारीख के बीच में, 31 तारीख के बीच में जो भी आप ट्रांजेक्शन करेंगे तो नेक्स्ट मंथ की पहली तारीख को स्टेटमेंट जनरेट होगी और फिर से आपको 3 दिन मिलने वाले हैं। तो इसमें आपको अमेजन पे लेटर या फिर जो, जो दूसरी पे लेटर सर्विस है उनमें जैसे 30 दिन का टाइम मिलता है वैसा कुछ नहीं मिलने वाला है, आपको 15 से 18 दिन के बीच का समय मिलने वाला है। तो मेरे हिसाब से एंड में मैं आपको यही एडवाइस देना चाहूँगा, अगर आपके पास कोई already buy now pay later service है या फिर आपके पास कोई credit card है तो ये फिर कार्ड आपके लिए सही नहीं है। अगर आपको कहीं से भी कोई Limit नहीं मिल रही है और आप जो है इस टाइप का कार्ड ढूंढ रहे हैं तो फिर आप इसको ले सकते हैं। लेकिन आपके पास अगर credit card है तो कतई इस कार्ड के लिए ना जाएं, आपके लिए बेनिफिशियल नहीं है। मैं कार्ड की कोई बुराई यहाँ पर नहीं कर रहा हूँ, मैं सिर्फ आपको ये बता रहा हूँ कि अगर आपके पास credit card है तो फिर ये सर्विस आपके काम की नहीं है। तो दोस्तों I hope कि वीडियो में दी गई जानकारी से आपको जो है हेल्प मिलेगी, इन्फॉर्मेशन मिलेगी और आप ये जो है डिसाइड कर पाएंगे कि आपको जो है Lazypay Card को लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। इसी बात पे प्लीज़ वीडियो को जो है लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे नए थे तो नीचे लाल बटन सब्सक्राइब का जरूर दबाएं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और कोई सवाल है तो आप जो है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं अपने हर एक कमेंट का जो है रिप्लाई जरूर करता हूं।